खबर हाजीपुर के नगर्थाना छित्र के बागमली जहां पांच की संख्या में आए बेक ओफ अपराधियों ने हंतियार के बल पर एक कॉस्मेटिक दुकान पर धावा बोलकर तक्रिबन 20 लाख के जेवरात और 5 लाख कैस लूट कर फरार हो गया सभी अपराधियों ग्रहांक बनकर दुकान में आये थे इस दोरान बंदू की नोग पर लूट पार्ट की घटना को अंजाम दिया अपराधियों ने दुकानदार समेत पुड़े परिवार को गन पॉइंट पर ले लिया इसके बाद लूट पार्ट की इस दोरान अपराधियों ने परिवार के सभी सदस्यों को बातरूम में बंद कर दिया वहीं CCTV कैमरे की हार्ट डिस्क लेकर फरार हो गये घटना की जानकारी मिलते ही मौके पर लोगों की भारी भीर जमा हो गई वहीं सदर SDP और रागोदयाल डलबल के साथ मौके पर पहुँचे और मामले की चान बिन की पुलिस के मताविक पांच की संक्या में आए अपराधियों ने घटना को अंजाम दिया है जिसके बाद अपराधियों की गिरफतारी के लिए चापे मारी की जा रही है साथ ही दुकान के आजपास लगे CCTV कैमरे को भी खंगाला जा रहा है ताकि अपराधियों की पहचान कर उसकी गिरफतारी की जा सके अपराधियों ने परिवार के सभी सदस्यों को गोली मारने की भी धमकी दी है जिसके कारण परिवार के लोग दैसत में हैं इस तरह एक बार फिर बेखाफ अपराधियों ने फुलिस को बड़ी चुनाती दी है ले जाने के बाद बंद करके जो भी समान था उले के गया मेरे बच्ची को उपर सेकंड फ्लॉर पर उसके बाद हम को बात्रूं में हम तीनों आदमी को बंद करके वो चला गया लगबग पचीस लाख लुके है हाँ बीस लाग का तो गहना ले गया सारे चार लाग कैस ले गया कि यह उपिंदर प्रसाइशिंग है उनका कोस्मेटी का दुकान है बागमली रोड में हाजिपूर लाल गंज रोड में साम साथ वजे पांच अपरात कर्में के घर में प्र अलमीरा का ताला कुलवा करके और उसमें से जैसा कि इनका घर वाले का कहना है कि गहना जेबर सब ले गया और साथ चालग का नगद ले गया है इस तो बीच लाग का बता रहे हैं अब बोले कि पहले आकर के दो अपरादिकर्मी आकर के समान वगएर देख रहा था जब मैं बोला कि दुकान मुझे बंद करना है तो और तीन आगे पांच हो गए उसको अद्गान पर ले करके और घर में इस तरगे घटना ही घटी है तो अभी हम लोग पर पहुंचें कार्वाट की जाएगी